आप सभी को शारदीय नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। तीन अक्टूबर से लेकर 12 अक्टूबर तक शारदीय नवरात्रि चलेंगे और ये नवरात्रि सभी के लिए बहुत ही विशेष होता है। हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी हमारे संस्थान में नवचंडी अनुष्ठान का आयोजन इन नवरात्रों पर किया जा रहा है। अगर आप माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों का आशीर्वाद प्राप्त कर अपने जीवन में सफलता को सुनिश्चित करना चाहते हैं तो इस अनुष्ठान से जुड़ने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। ओम काल रात्रि देव्यै नमः। नमस्कार, मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस सोशल मीडिया परिवार में आप सभी का स्वागत करती हूँ। नवरात्रि का सातवां दिन और नवरात्रि के सातवें दिन माता के कालरात्रि स्वरूप की पूजा आराधना की जाती है। माँ कालरात्रि की पूजा अर्चना विधिवत विधिवत भक्तजन भय से मुक्त होने के लिए करते हैं। दुष्टों का नाश होता है, भय मुक्ति, व्यवसाय व्यापार संबंधी सभी परेशानियां दूर, शत्रु बाधा, अकाल मृत्यु, शनि राहु केतु जैसे क्रूर ग्रहों के दोषों से मुक्ति दिलाती है और समस्त समस्याओं का निवारण करती है। माँ कालरात्रि अंधकार का विनाश कर दानवों का नाश करती है। माँ का वर्ण अंधकार के भांति काला है, केश बिखरे हुए हैं, गले में मुंड की माला है और माँ कालरात्रि के तीन नेत्र हैं जिसमें से बिजली की भांति तेज निकलता है, जो अंधकार का नाश कर चारों तरफ प्रकाश प्रकाशमय करता रहता है। माँ के मुख से अग्नि की भयंकर ज्वालाएं निकलती है। माँ का यह स्वरूप पापियों का नाश कर भक्तों को शुभ फल प्रदान करने वाला है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार शुंभ निशुंभ नामक दैत्यों का वध करने के लिए देवी भगवती ने यह रूप धारण किया था। रक्त बीज का वध किया था कालरात्रि स्वरूप में और जहां जहां उसका रक्त गिरता था वहां वहां माँ उस रक्त के प्याले को लेकर उस रक्त को पी लेती थी ताकि और ज़्यादा रक्त बीज जैसे राक्षस उत्पन्न न हो। और इस तरीके से उन्होंने पूरे जगत को राक्षसों के भय के अत्याचारों से मुक्त करवाया और इनके आने के बाद शुभ ही शुभ हुआ, इसीलिए इन्हें शुभंकरी के नाम से भी जाना जाता है। तो आज माँ कालरात्रि की पूजा आराधना व्यापार वृद्धि, शत्रु बाधा, ऊपरी दोष निवारण, नजर सुरक्षा और शनि राहु केतु जैसे क्रूर ग्रहों के प्रभाव से मुक्ति प्राप्त करने के लिए जरूर करें। बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं आज के दैनिक राशिफल पर और सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की।
अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि आज है, जो कि दोपहर बारह बजकर चौदह मिनट तक रहेगी। उसके बाद सप्तमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मूला नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि 10 अक्टूबर प्रातः पाँच बजकर पंद्रह मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज धनु राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। शोभन योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलीग काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड सुबह दस बज के तीस मिनट से दोपहर बारह बजे तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर बारह बजे से लेकर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। दिशाशूल आज उत्तर दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो तिल खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और आज आते हैं सीधा आज के दैनिक राशिफल पर। आज मैं आपको बताऊंगी कि माँ दुर्गा को किन चीजों को अर्पित करना चाहिए जिससे आपके धन धान्य में बढ़ोतरी हो। इन उपायों को लिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी बड़ा निर्णय आपको नहीं लेना चाहिए। भक्ति भाव से आज के दिन आप भरे रहेंगे। धार्मिक स्थल की यात्रा भी संभव है। आज के दिन आपके कार्यों में आपको मित्रों का पूरा सहयोग मिलेगा। इस राशि के जातकों को मां दुर्गा को गुड़हल के फूल अर्पित करने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन आपको अपने कार्यों को गुप्त तरीके से करना चाहिए। सीक्रेट चीजों को थोड़ा सा संभाल कर रखें। आज के दिन आप अपने कार्यों को जितना शांति और धैर्य से खुद खड़े रहकर पूरा करेंगे, उतने ही जल्दी आपके कार्य पूरे हो जाएंगे। अचानक धन लाभ के योग बनेंगे। इस राशि के जातकों को नवरात्रि के दौरान सुगंधित फूल जैसे गुलाब, हर सिंगार, गेंदा आदि माँ को अर्पित करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन व्यापारिक वर्ग के लिए सोच समझकर डिसीजन लेने का है। किसी भी कार्य को जल्दबाजी में ना करें। आज के दिन आपको अपने जीवन साथी का उपयुक्त सहयोग और सलाह देखने को मिलेगी। आज के दिन यात्राएं भी अच्छी रहेगी। वहीं व्यापारिक वर्ग कोई भी कार्य, नए कार्य की शुरुआत आज के दिन कर सकेंगे। आज के दिन आपकी कोई प्रिय वस्तु जो कि बहुत लंबे टाइम से खोई हुई थी आपको पुनः प्राप्त हो जाएगी, जिससे आपके मन में प्रसन्नता के भाव उत्पन्न होंगे। इस राशि के जातकों को देवी को सुगंधित इत्र चढ़ाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं कर्क राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं बढ़ सकती है। अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। अपने शत्रुओं से सावधान रहें। आज के दिन आपको किसी भी कार्य को जल्दबाजी में नहीं करना है, नए कार्य की शुरुआत से बचें। इस राशि के जातकों को मां दुर्गा को चांदी के आभूषण चढ़ाने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। विद्यार्थी वर्ग का परिणाम आज के दिन सकारात्मक रहेगा। पढ़ाई में आ रही दिक्कतें टीचर्स और पेरेंट्स की आ, मदद से सॉल्व होती हुई दिखाई देगी। आज के दिन संतान प्राप्ति में आ रही बाधा भी दूर हो जाएगी। कलाकारों के लिए आज का दिन प्रसिद्धिदायक रहेगा। इस राशि के जातकों को मां दुर्गा को लाल रंग के फूल चढ़ाने चाहिए और सोने के आभूषण चढ़ाना शुभ रहेगा। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन सोच समझकर अपने कार्यों को करें। कोई भी निवेश करते समय सावधानी रखें। आर्थिक स्थिति उतार चढ़ाव भरी रह सकती है। बजट देखकर चलें और मां से बहस बिल्कुल भी ना करें। इस राशि के जातकों को हरे रंग की साड़ी चढ़ाने के साथ दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन छोटे भाई बहनों के साथ ट्यूनिंग बेहतर रहेगी। आज के दिन आप अपने कार्यों को बहुत सावधानी से पूरा कर पाएंगे। आज के दिन यात्राएं करते समय सावधान रहें, कोई बड़ी इच्छा पूरी होगी। इस राशि के जातकों को लाल रंग की चुनरी मां को चढ़ानी चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन व्यापारिक वर्ग के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। व्यापार में कुछ नई योजनाओं का क्रियान्वयन कर पाएंगे, धन के आगमन के योग बनेंगे। वहीं आज के दिन कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा। वाणी से आप सबको मोहित करते हुए नजर आएंगे और आपकी आज के दिन कोई बड़ी समस्या दूर हो जाएगी। इस राशि के जातकों को मां को गुड़हल के फूल अर्पित करने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं धनु राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन आपके खुद की राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। बिना सोचे समझे जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन लेने से बचें। किसी भी कार्य को फटाफट से ना करें। आज के दिन आपको अपने ससुराल वालों का सहयोग मिलेगा। ददियाल से भी आर्थिक लाभ के योग बनेंगे। आपको धनु राशि वाले जातकों को देवी माँ को पीले रंग के फूल और तेल अर्पित करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन खर्च की स्थितियों को बढ़ा सकता है। अपने खर्चों को थोड़ा सा बैलेंस और नियंत्रित होकर करें। आज के दिन किसी भी कार्य को जल्दबाजी में ना करें। यात्राएं आपके लिए अच्छी रहेगी, कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। वहीं आज के दिन आपको अपने पारिवारिक सदस्यों का सहयोग जरूर मिलेगा। मकर राशि के जातकों को माँ दुर्गा को नारियल की बर्फी चढ़ानी चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना कोई बाधा के आप अपने कार्यों को सरलता से पूर्ण कर पाएंगे। आज के दिन आपकी इच्छा पूरी होगी। अचानक धन लाभ के योग बनेंगे। लेवल और सर्कल बढ़ता हुआ दिखाई देगा। इस राशि के जातकों को मां को नीले रंग के फूल अर्पित करने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन अधिकारियों से आपका तालमेल बहुत ही अच्छा रहेगा। कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। आपके कार्यों को अप्रिशिएट किया जाएगा। पिता का सहयोग मिलेगा और घर में मेहमान आ सकते हैं, जिससे घर का वातावरण अच्छा रहेगा। इस राशि के जातकों को माँ दुर्गा को कनेर और गेंदे के फूल चढ़ाने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा गोल्डन, शुभ अंक रहेगा दो। तो ये है 9 अक्टूबर बुधवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, कालसर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।